Welcome to my channel. Friends, आज हम नेपोलियन के सुधार करेंगे। जो उसने सुधार किए थे नेपोलियन ने, हम उसके सुधार करेंगे। नेपोलियन आधुनिक युग का एक महान व्यक्ति था। असाधारण गुणों वाले नेपोलियन की शक्ति की धाक सालों तक यूरोप महाद्वीप पर जमी रही। उसने एक विशाल साम्राज्य की स्थापना की। एक सफल और महान सेनापति होने के साथ साथ वह रचनात्मक कला में भी धनी था। उसने प्रशासक के रूप में अनेक सुधार किए। नेपोलियन का जन्म 1769 में हुआ, कोर्सिका की राजधानी एजासियो में। इसे प्रशासन में कला का अनुभव बचपन में ही हो गया था। अब यह प्रशासन संभालने के लायक तो बचपन से ही हो गया था। काफ़ी धनी था, अपनी प्रशासन कला में काफ़ी धनी था। वह एक असाधारण गुणों वाला व्यक्ति था। इसी कारण उसने उसकी ये शक्ति की धाक थी जो सालों तक यूरोप महाद्वीप पर जमी रही। अब नेपोलियन ने कुछ सुधार किए अपने शासनकाल में। अब जो उसके प्रशासनिक सुधार थे वो ऐसे थे कि राष्ट्रीय सभा ने अपने शासनकाल में फ्रांस को डिपार्टमेंट, कैंटन और कम्यून नाम के भागों में बांट दिया था। उन्होंने शासनकाल का काम चलाने के लिए लोगों द्वारा चुनी गई काउंसिलों की व्यवस्था की गई थी। नेपोलियन ने इनमें कोई परिवर्तन नहीं किया, परंतु उसने कुछ जनता की भलाई के लिए अच्छे परिवर्तन जरूर किए। इनका उद्देश्य केंद्रीय सरकार के नियंत्रण को मजबूत बनाना था। इसने शासन व्यवस्था का केंद्रीकरण किया, जिससे इसका जो केंद्रीय शासन था वहां पर सरकार का नियंत्रण करना था। इसने कुछ ऐसे सुधार किए जो जनता की भलाई के लिए थे। उसने शासन व्यवस्था का केंद्रीकरण भी किया। अब उसके वित्तीय सुधारों में डायरेक्टरी के शासनकाल में कर निर्धारित करने के लिए और उसे इकट्ठा करने के लिए कुछ कदम उठाए थे, लेकिन सरकार को इस कार्य में पूर्ण सफलता नहीं मिली। नेपोलियन ने इस कर प्रणाली को अधिक प्रभावशाली बनाने के लिए कुछ कदम उठाए कि ये जो कर प्रणाली है ये अधिक प्रभावशाली बन जाए। उसने राजधानी में डायरेक्टर, प्रांत में डिप्टी डायरेक्टर और प्रत्येक कम्यून में इंस्पेक्टर नियुक्त किए। करों संबंधी रिकॉर्ड तैयार करने और सरकार कर इकट्ठा करने का काम केंद्रीय सरकार के अधीन कर दिया। अब उसने क्या किया कि करों संबंधी जो रिकॉर्ड तैयार करने और कर इकट्ठा करने का काम था वो केंद्रीय सरकार के अधीन कर दिया। इसमें उसने केंद्रीय सरकार को अधिक मजबूत कर दिया।
करों की दर निश्चित कर दी गई और बकाया कर देने वालों की सूचियाँ भी तैयार की गई। अब करों को अच्छा उनका फ़ायदा हो केंद्रीय सरकार को, इसलिए उनकी दर निश्चित कर दी गई और ये आ, कहा गया कि बकाया कर देने वालों की सूचियाँ भी तैयार की जाए। इससे जो करों का भुगतान था वो अच्छे से हो जाता था। अब कर इकट्ठा करने वालों को यह सूचित किया गया कि वे आय का कुछ भाग वर्ष समाप्त होने से पहले इकट्ठा करें। इससे जो करों का भुगतान था वो और भी आसान हो गया। सरकारी खर्च कम करने के लिए उसने आवश्यक पग उठाए। सरकार को वार्षिक भुगतान और कर्ज के संबंध में सुविधा देने के लिए 1800 ईस्वी में बैंक ऑफ़ फ्रांस की नींव रखी गई। सरकार को अधिक से अधिक फ़ायदा कराने के लिए उसने बड़ी सी, बड़ी सजगता से करों का भुगतान करना शुरू कर दिया। करों की निश्चित दर ने प्रशासन को एक नया रूप दे दिया। अब जो नेपोलियन के वित्तीय सुधार थे करों के को लेकर कि उसने ये कह रखा था कि उन्होंने कर इकट्ठा करने वालों को सूचित किया था कि वे आय का कुछ भाग वर्ष समाप्त होने से पहले इकट्ठा करें। करों की दर निश्चित की गई, करों के संबंधी रिकॉर्ड तैयार किए गए, कर इकट्ठा करने का काम केंद्रीय सरकार को दे दिया गया। अब इससे क्या हुआ कि प्रशासन को एक नया रूप मिला। अब उसने शिक्षा संबंधी सुधार किए। नेपोलियन शिक्षा के क्षेत्र में अधिक से अधिक सुधार करना चाहता था। वह शिक्षा का कार्य चर्च को सौंपने के विरुद्ध था। वह शिक्षा पर सरकार का अधिकार चाहता था। उसका यह भी मानना था कि स्कूलों में धार्मिक और सैनिक शिक्षा का उचित स्थान होना चाहिए। अब उसने क्या किया? प्रत्येक कम्यून में प्राइमरी शिक्षा केंद्रों की स्थापना की गई। सभी शहरों में लेसी नामक स्कूल खोले गए। सेकेंडरी स्कूलों का निर्माण करवाया गया। सैनिकों की सिखलाई देने के लिए सैनिक स्कूलों की स्थापना की गई। अध्यापकों की सिखलाई के लिए नॉर्मल स्कूल स्थापित किए गए। उच्च शिक्षा के लिए इंपीरियल यूनिवर्सिटी की स्थापना की गई। अब जो गरीब छात्र थे या कह, कह सकते हैं कि जो काफ़ी होशियार छात्र थे, जो गरीब छात्र थे, उनके लिए छात्रवृत्ति का प्रबंध किया गया। अब नेपोलियन के इन सुधारों ने कि लेसी स्कूल खोले गए, सैनिकों की सिखलाई के लिए सैनिक स्कूल खोले गए, सेकेंडरी स्कूलों का निर्माण करवाया गया, उच्च शिक्षा के लिए इंपीरियल यूनिवर्सिटी का निर्माण हुआ, छात्रवृत्ति का प्रबंध किया गया। अब इससे शिक्षा संबंधी अनेक सुधार हुए। अब शिक्षा एक इनका एक जो प्रमुख सुधार था नेपोलियन का, उसने अपने शिक्षा के क्षेत्र में ये सारे कार्य किए। अब उसने धार्मिक सुधार किए। नेपोलियन एक सूझबूझ वाला शासक था। राज्य सत्ता में आने पर उसने यह अनुभव किया कि उसे अपनी स्थिति को मज़बूत बनाने के लिए कैथोलिक धर्म की सद्भावना यानी उनका सहयोग प्राप्त करना चाहिए। ऐसा करने पर उसकी स्थिति मज़बूत हो जाएगी। अब नेपोलियन ने पोप पियस सातवें के साथ 1801 ईस्वी में समझौता किया। अब ये समझौता क्या था?
कि कैथोलिक धर्म को फ्रांस की जनता का धर्म स्वीकार किया गया। कैथोलिक धर्म को जनता का धर्म स्वीकार किया गया। उसने चर्च के उच्च पुरोहितों की नियुक्ति करनी थी, फिर इन पुरोहितों ने निम्न स्तर के पादरियों को नियुक्त करना था। इन सभी नियुक्ति के संबंध में पोप की स्वीकृति उसने ज़रूरी कर दी। अब इस कारण पोप भी नेपोलियन के इस कार्य से खुश था। फ्रांस में रहने वाले सभी लोगों को धार्मिक स्वतंत्रता दी गई कि धर्म के आधार पर किसी के साथ कोई भेदभाव नहीं होगा। अब फ्रांस के लोग अपनी स्वेच्छा से कोई भी धर्म धारण कर सकते हैं, निष्पक्ष होकर फ्रांस में रहने वाले सभी लोगों को धार्मिक स्वतंत्रता दी गई। अब उसने जनता की भलाई के लिए भी कुछ कार्य किए। नेपोलियन ने कुछ जनहितकारी काम भी किए। उसने सड़कों और पुलों का निर्माण करवाया, नगरों को सुंदर बनाने के लिए सड़कों के दोनों ओर वृक्ष लगवाए। राजधानी में वे नाम के अजायब घर को सुंदर मूर्तियों और कलाकृतियों से सजाया गया। उसने यातायात के साधनों का विकास किया, नहरों का निर्माण करवाया, जनता की भलाई के लिए अनेक पुस्तकालय खोले गए। अब उसके जो शिक्षा का सुधार था, उसमें ये पुस्तकालय जो थे, वे सब जनता की भलाई के लिए उसने किया। अब उसने न्याय संबंधी कुछ सुधार किए। उसने देश की न्याय प्रणाली में बहुत सुधार किया। प्रत्येक ज़िले में दीवानी अदालत की स्थापना की गई। दो या तीन प्रांतों के लिए कोर्ट ऑफ़ अपील की स्थापना की गई। प्रत्येक प्रांत में फौजदारी अदालत की व्यवस्था की गई। सर्वोच्च न्यायालयों को जजों को छोड़कर बाकी सभी जजों की नियुक्ति उसने स्वयं की। अब न्याय तो उस समय काफ़ी न्याय का बोलबाला था। कोर्ट ऑफ़ अपील की भी उसने स्थापना की। अब प्रत्येक प्रांत में उसने फौजदारी अदालत की व्यवस्था की। सर्वोच्च न्यायालयों को जजों को छोड़कर बाकी सभी सभी जजों की नियुक्ति वे स्वयं करता था। देश की न्याय प्रणाली में उसने काफ़ी सुधार किया। फौजदारी, दीवानी अदालतों का निर्माण करवाया, कोर्ट ऑफ़ अपील की स्थापना भी उसने की। अब नेपोलियन के कोड हैं जो इनके सुधारों में से ही आते हैं। नेपोलियन सिविल कोड की स्थापना की। इसे कोड नेपोलियन भी कहा जाता है। इसके सिविल कोड को कोड नेपोलियन भी कहा जाता है। नेपोलियन के इस कोड में नागरिक अधिकारों, शादी, तलाक तथा विरासत आदि विषयों से संबंधित कानूनों का उल्लेख था। इसके अंतर्गत फ्रांस के लोगों को कानून के सामने समानता दी गई कि भी कानून के सामने सभी समान है, किसी के साथ कोई भेदभाव नहीं होता, भले वो छोटा हो या बड़ा हो, किसी के साथ अमीर गरीब, फ्रांस के लोगों में कानून के सामने सभी को समानता दी गई। धार्मिक स्वतंत्रता दी गई। देश में एक नई कानूनी व्यवस्था का सूत्रपात हुआ। पारिवारिक एकता को बनाए रखने के लिए तलाक की विधि को कठोर कर दिया गया।
क्योंकि तलाक जो थे वो पारिवारिक एकता को ख़त्म करते थे। अब इससे कहीं ना कहीं जो फ्रांस के लोगों में जब एकता की कमी आई तो उसने क्या किया, पारिवारिक एकता को बनाए रखने के लिए तलाक की विधि को कठोर कर दिया। परिवार के मुखिया को संपत्ति का अधिकारी बना दिया गया। इसके दूसरे कोड में दीवानी मुकदमों का आपसी समझौतों द्वारा हल होना शुरू हो गया। अब हल जो इसका जो दूसरा कोड था, दीवानी मुकदमों का आपसी समझौते द्वारा हल करने पर बल दिया गया। नेपोलियन को अपनी सफलता पर मान था। एक बार उसने स्वयं अपने शब्दों में कहा था कि मेरा असली गौरव चालीस युद्धों को जीतने में नहीं है, वह तो सिविल कोड में है। यह मेरी एक ऐसी सफलता है जो सदा अमर रहेगी। अब उस, उसने अपने इन सुधारों को अपने चालीस युद्धों से भी ऊपर माना। उसने कहा था कि मेरा असली गौरव चालीस युद्धों को जीतने में नहीं है, वह तो सिविल कोर्ट में है। यह मेरी एक ऐसी सफलता है जो सदा अमर रहेगी। उसके जाने के बाद भी उसके ये सुधार सदा अमर रहेंगे। अब हम निष्कर्ष में यह कहा जा सकता है कि नेपोलियन के सभी सुधार महत्वपूर्ण सिद्ध हुए। इनके कारण फ्रांस में एक सुचारू व्यवस्था कायम हुई और राज्य को स्थायित्व प्राप्त हुआ। नेपोलियन के सुधारों ने फ्रांस की जनता के कष्टों को दूर किया और एक अच्छा परिवर्तन किया। अब सुधार हुए, लेकिन सुधारों में एक अच्छा परिवर्तन आया। हम नेपोलियन ने अपने शासन काल में प्रशासनिक, वित्तीय, शिक्षा संबंधी सुधार, धार्मिक सुधार, उसने ये जो, उसने जो कोड बनाए उसमें जो सुधार किए गए, जनता की भलाई के लिए उसने जो काम किए, न्याय संबंधी जो उसने सुधार किए कि लोगों को आसानी से न्याय मिल सकता था, क्योंकि उसने ज़िले में दीवानी अदालत बनाई, अब उसने प्रांत में फौजदारी अदालत बनाई, उसने दो या तीन प्रांतों के लिए कोर्ट ऑफ अपील की स्थापना की, इससे न्याय भी आसानी से मिल जाता था। अब उसके कोर्ट में जो ये पारिवारिक एकता बनाए रखने के लिए जो व्यवस्था की गई थी कि तलाक को लेना काफ़ी कठोर उसकी विधि कर दी गई। उसने फ्रांस के लोगों को कानून के सामने समानता दे दी। अब उनके ये सारे सुधार उसने अपने शब्दों में कहा था कि मुझे इन सुधारों से काफ़ी अच्छा अनुभव हो रहा है। मुझे जो खुशी अपने युद्धों से जीतने के बाद होती थी, उससे भी अधिक खुशी मुझे इन सुधारों के बाद हो रही है। Thank you.